नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती sanskriti IAS प्लेटफॉर्म पर आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं। साथियों, आज के इस चुनावी दंगल में हम लोग एक महत्वपूर्ण पड़ाव पर पहुंच चुके हैं। जैसा कि आप में, हम सब में ये दिलचस्पी रहता है कि हमारे सांसद कितने अमीर हैं, उनके पास चल अचल संपत्ति क्या है, उनकी शैक्षणिक योग्यता क्या है, उनका विवाह किनके साथ हुआ है, वे कहाँ के रहने वाले हैं, मतलब पूरा एक कैंडिडेट का ब्यौरा जानने की इच्छा रहती है। और यह सिर्फ इच्छा ही नहीं है, बल्कि यह मतदाता को जानना ही चाहिए। मतदाता का यह अधिकार भी है कि वह अपने उम्मीदवार के विषय में पूरी जानकारी ले, वह जान ले कि क्या उस पर किसी तरह का मुकदमा तो नहीं चल रहा है, क्या वह दागी छवि का व्यक्ति तो नहीं है, पार्टी जिसे खड़ी कर रही है वह उसके लिए जो उपयुक्त उम्मीदवार है कि नहीं। जनता को यह जानने का पूरा हक है और यह सब प्रक्रिया जो है नामांकन पत्र के साथ ही शुरुआत हो जाता है। तो आज का जो ये लेक्चर होने वाला है, यूपीएससी एस्पिरेंट अगर आप हैं तब भी, या फिर आप आम शहरी हैं इस देश के तब भी, आप समूह के लिए बेहद जानकारी वाला ये होने वाला है ये लेक्चर। तो बहुत ध्यान से देखिए क्या होता है नामांकन पत्र में। देखिए होता क्या है कि जैसे ही चुनाव आयोग द्वारा चुनाव के तारीखों की घोषणा की जाती है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू हो जाता है, आदर्श आचार संहिता, और इसके बाद ही आगे की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। चुनाव की तारीख की घोषणा होती है, यह बता दिया जाता है कि चुनाव कितने चरण में होने वाला है और यह बता दिया जाता है कि परिणाम कब निकलने वाला है। ये सारी चीजें बताई जाती है। इसके अलावा यहाँ पर यह समझ लीजिए कि यह जो बता दिया जाता है कि कितने फेज में चुनाव होने वाला है, तो हर फेज के हिसाब से नामांकन की तारीख भी बता दी जाती है। तो जैसे ही तिथि घोषित होता है, विभिन्न दल के उम्मीदवार, जो व्यक्ति किसी भी दल से उम्मीदवार बनाए गए हैं, अपना नामांकन पत्र दाखिल करते हैं। वे व्यक्ति जो कि चुनाव लड़ना चाहते हैं लेकिन किसी दल के उम्मीदवार नहीं हैं, वे निर्दलीय के रूप में अपना नामांकन दाखिल करते हैं। यह जो दाखिल नामांकन किया जाता है ना, इसी में सारा ब्यौरा दिया जाता है। अभी मैं विस्तार से एक उदाहरण देकर के आपको बता दूंगा। निर्धारित तिथि पर चुनाव लड़ने के इच्छुक उम्मीदवार अपना नामांकन पत्र दाखिल करते हैं। जैसे कि देख लीजिए, यहाँ पर नामांकन पत्र दाखिल करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक फोटो आप देख रहे होंगे। तो काफी रैली वगैरह किया जाता है। अभी देश भर में लोकसभा चुनाव चल भी रहा है, तो आप अपने अपने क्षेत्र में ये देख भी रहे होंगे। विभिन्न पार्टियों के लोग जो हैं उम्मीदवार, वे नामांकन दाखिल करने जाते हैं। काफी ढोल नगारा बजता है, रोड रैली होता है, काफी भव्य प्रदर्शन के साथ लोग अपना ये शक्ति आजमाइश का एक तरीका होता है कि यहां से ही नामांकन पत्र दाखिल करने के साथ ही अपने विपक्षी पर एक मनोवैज्ञानिक दबाव डाल दिया जाए। यह हर उम्मीदवार की कोशिश होती है। नामांकन पत्र या तो उम्मीदवार या उसके किसी प्रस्तावक द्वारा भी प्रस्तुत किया जा सकता है। ठीक है, नामांकन पत्र रिटर्निंग ऑफिसर या चुनाव की सार्वजनिक सूचना में निर्दिष्ट सहायक रिटर्निंग ऑफिसर को सौंपना होता है। अभी अब मैं इसकी चर्चा करूंगा। देखिए यहां पर यह तस्वीर देख रहे हैं ना, तो ये तस्वीर देखिए, ये जो है कोई आईएएस ऑफिसर ही होंगे। तो जब आप आईएएस ऑफिसर बन जाएंगे तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जब आप होंगे, यानी कि जिला अधिकारी जिस वक्त आप होंगे, और यदि उस वक्त चुनाव भी हो रहा होगा तो सिर्फ आप उस वक्त जिला अधिकारी ही नहीं रह जाएंगे, बल्कि आप चुनाव अधिकारी भी हो जाएंगे और इस लिहाज से आपके पास ही नामांकन पत्र जो है वह दाखिल किया जाएगा। तो ये जो पद हो जाता है ना आईएएस ऑफिसर का, ये इस वक्त बहुत ही ताकतवर पद नजर आता है। कोई भी व्यक्ति हो, देश के प्रधानमंत्री ही क्यों ना, देखिए ये सामने बैठे हुए हैं और जब ये फॉर्म वगैरह देंगे, ये सब फिल करके साइन करके देंगे, तो ये देखिए यहाँ खड़े हैं ना, ये भी खड़े होंगे और ये खड़े होकर के इनको पत्र सौंप रहे होंगे। तो उस वक्त महसूस होता है कि आईएएस ऑफिसर जो है कितना पावरफुल हो जाता है। इसलिए यदि आप अभी से देखिए आप लगे हुए हैं, देखिए यहाँ पर भी नामांकन दाखिल किया जा रहा है ना, तो इस पद के लिए तो आप काफी जोर शोर लगा ही सकते हैं, आप जुनूनी होकर के पढ़ ही सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक निर्वाचन क्षेत्र के लिए एक उम्मीदवार द्वारा या उसकी ओर से अधिकतम चार नामांकन पत्र दाखिल किए जा सकते हैं। अब इस बात का क्या मतलब हुआ? देखिए यहां कहने का मतलब हुआ कि मैंने कहा कि कोई एक निर्वाचन क्षेत्र है, जैसे कि मान लेते हैं अमेठी। अब अमेठी से कोई व्यक्ति जो है अपना नामांकन दाखिल करना चाह रहा है और वह नामांकन पत्र दायर भी किया। अब होता क्या है कि कई बार एक पत्र में कुछ त्रुटियां हो जाती है और उसमें गलती हो जाता है तो वह खारिज हो जाता है। तो क्या होता है, उस उम्मीदवार के द्वारा कम से कम चार नामांकन पत्र दाखिल किया जा सकता है। कि मान लीजिए उसको लगता है कि एक मेरा ये खारिज हो जाएगा तो ये दूसरा वाला दूसरा खारिज हो गया, तीसरा वाला तीसरा खारिज हो गया, तो चौथा वाला। यदि ये चारों ही खारिज हो जाता है तब उसका जो है नामांकन की प्रक्रिया उसकी समाप्त हो जाती है, यानी कि वह उम्मीदवार मैदान में नहीं रह जाता है। जैसा कि आप जानते हैं सूरत लोकसभा सीट पर ऐसा ही आपको देखने को मिला होगा कि पहले जो विपक्ष कांग्रेस के जो वहां लीडर थे उनका नामांकन पत्र ही खारिज हो गया, उसके बाद बहुत सारे जो निर्दलीय उम्मीदवार थे उन्होंने नामांकन पत्र अपना वापस ले लिया। तो यहां पर यह समझने की बात है कि यही बात ये कहा जा रहा है कि चार नामांकन पत्र मैक्सिमम आप दे सकते हैं कि यदि एक में गलती हो जाए तो अन्य अन्य आपका सही होते चले। अब एक शब्द आपने सुना होगा, जमानत राशि, ठीक है। तो जमानत राशि देना पड़ता है, कुछ रकम होता है, और ये रकम जो है, चूंकि यहां पर नामांकन पत्र जब आप दायर करते हैं ना कोई उम्मीदवार, तो जमानत राशि भी दिया जाता है, ठीक है। अब समझ लीजिए यदि जमानत राशि दे रहे हैं तो आप कहेंगे ये चार पत्र दायर किया गया है तो क्या चार बार जमानत राशि देना पड़ेगा? नहीं, ये चार को एक ही में काउंट किया जाता है, ठीक है। ये तब स्थिति होता है जब एक गलत हो जाए तो दूसरा रहे, ठीक है। तो इसलिए इसको एक में ही काउंट किया जाता है और जमानत राशि इस चार का एक के लिए ही देना पड़ता है। ये मामला क्लियर हो गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नॉमिनेशन में उम्मीदवार द्वारा निम्नलिखित तथ्यों की घोषणा करनी होती है। क्या-क्या तथ्य अपने बारे में बताना होता है। सबसे पहले कैंडिडेट जो है अपना डिटेल्स बताते हैं। अब उदाहरण के तौर पे मैंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ही डिटेल्स आपको बता रहा हूं। ये डिटेल्स जो है ऑलरेडी पब्लिक डोमेन में है, यानी कि चुनाव आयोग के वेबसाइट पर है, तो आप भी इसे जाकर के पूरी तरह से देख सकते हैं। 2019 में यानी कि सत्रहवीं लोकसभा में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाराणसी सीट से चुनाव लड़ने जा रहे थे, इन्होंने नामांकन पत्र दायर किया था, तो उसमें इनके द्वारा ही ये सभी घोषणा किया गया है। सभी कैंडिडेट को ऐसा ही घोषणा करना पड़ता है। क्या-क्या घोषणा करना पड़ता है ये समझ लीजिए। दूसरी बात दिलचस्पी आपको ये भी रहेगा कि प्रधानमंत्री क्या-क्या घोषणा किए हुए हैं, उनका नाम क्या है ओरिजिनल, वो किस तरह से स्पेलिंग लिखते हैं, यह देखेंगे कि उनके पास संपत्ति कितना है, क्या उन पर कोई मुकदमा दायर है, ये सारी चीजें, या उनकी जो डिग्री है, कहाँ से पढ़ाई लिखाई हुई है, कहीं जॉब किए हैं, ये सारी चीजें जो है पर्सनल डिटेल्स तक सब कुछ यहाँ पर देना होता है। तो ये चीजें हैं, इसमें कोई भी डिटेल्स छुपा हुआ नहीं है, ठीक है। इसलिए आप ये मत समझिएगा कि मैं आपको पब्लिक डोमेन में ला रहा हूं, नहीं, ये ऑलरेडी पब्लिक डोमेन में रहता ही है। चुनाव आयोग की वेबसाइट पर जाकर के कोई भी व्यक्ति देख सकता है, तभी तो मतदाता को पता चलेगा कि उसका कैंडिडेट कौन है, सही से उसके विषय में जानकारी हो जाए, फिर उसके हिसाब से वो निर्णय लेकर के अपना मतदान कर सके। चलिए एक उदाहरण के तौर पर देखते हैं कि कोई भी कैंडिडेट है, यहाँ हमारे लिए कैंडिडेट जो उदाहरण के तौर पे है नरेंद्र मोदी, भारत के प्रधानमंत्री हैं। 2019 का जो सत्रहवीं लोकसभा चुनाव था उसमें वाराणसी सीट से जब ये नामांकन पत्र दायर किए थे तो इन्होंने चुनाव आयोग के समक्ष क्या-क्या अपनी जानकारी दी थी, हम इस पर डिस्कशन कर लेते हैं। कैंडिडेट का डिटेल सबसे पहले दिया होता है। इस डिटेल में देखिए इन्होंने दिया है पार्टी नेम, यानी कि किस पार्टी के ये उम्मीदवार हैं, किस पार्टी से चुनाव मैदान में उतर रहे हैं। तो इनकी पार्टी कौन है, बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी। ये देखिए इंग्लिश और हिंदी में दोनों में लिखा हुआ है। नेम यहाँ नरेंद्र मोदी, इंग्लिश हिंदी दोनों में लिखा हुआ है। और इनका संसद का कौन सा क्षेत्र रहने वाला है, तो वाराणसी। उसके बाद किस स्टेट से ये आते हैं, नेटिव स्टेट इनका क्या है, जिस संसदीय क्षेत्र से ये चुनाव लड़ रहे हैं वो तो उत्तर प्रदेश में है, लेकिन इनका नेटिव स्टेट क्या है, गुजरात। और इनका जो है एप्लीकेशन अपलोडेड कब है, देखिए 26 अप्रैल 2019, मैंने कहा ना 2019 के चुनाव का जब नामांकन पत्र दाखिल कर रहे थे तब का यह है। और करंट स्टेटस क्या है कि इनका सही पाया गया और एक्सेप्ट कर लिया गया, यानी कि इनके नामांकन पत्र में किसी प्रकार की त्रुटि नहीं हुई। नहीं तो यहीं से ये जो एक्सेप्ट आपको लिखा दिख रहा है ना, यहीं पर रिजेक्ट आ जाता, इसे खारिज कर दिया जाता, ठीक है। अब यहां पर देखिए पार्ट वन में क्या-क्या दिया होता है, ये जो है बताते हैं आई नरेंद्र मोदी, फिर सन डॉटर कौन से अपने फादर वगैरह के नाम, यहाँ पर कितना इनका एज उस समय रहा होगा, जो इनका एड्रेस है, ये सारी चीजें फिल करना होता है। फिर किस पार्टी के तरफ से लड़ रहे हैं, इसके बाद अपना एड्रेस वगैरह देना होता है। यहाँ पर जो है टेलीफोन नंबर या कॉन्टैक्ट नंबर देना पड़ता है। यहाँ पर इनका कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ था, वैसे तो पब्लिक डोमेन में है, फिर भी मैंने इसे क्रॉस कर दिया ताकि आप तक ना पहुंचे, आप ना देख पाए। हालांकि आप चाहते हैं तो चुनाव आयोग के वेबसाइट पर इसे हटाने की भी या ब्लर करने की या क्रॉस करने की आवश्यकता नहीं है, ये पब्लिक डोमेन में दिया गया है, आप देख सकते हैं, इसमें कोई परेशानी नहीं है। ईमेल आईडी है, यहाँ पर देखिए इनका ईमेल आईडी भी इन्होंने दे दिया है। सोशल मीडिया के जो जो अकाउंट्स इनके रहे हैं वो सारे अकाउंट्स यहाँ पर दे दिए हैं, चाहे वो ट्विटर का हो, फेसबुक का हो, इंस्टाग्राम का हो, सब कुछ यहाँ पैन कार्ड नंबर वगैरह जो इनकम टैक्स रिटर्न वगैरह के लिए था वो दे दिया गया है। सही आयु की घोषणा करना होता है तो उसके लिए कैंडिडेट का पर्सनल डिटेल्स यहाँ पर देना होता है। फादर्स नेम यहाँ पर अगर कोई आ, महिला उम्मीदवार है तो वो अपना फादर नेम भी दे सकती है या फिर हस्बैंड का भी नेम दे सकती है।
अपना नाम, एड्रेस, जेंडर और एज, ये सब चीजें यहाँ पर दूसरी तरफ बताना पड़ता है। आप सुनते होंगे ना कुछ उम्मीदवार के जन्म दिवस पर लेकर के, यानी कि कितने आयु, कितना आयु उनका हुआ है, एज कितना हुआ है, इसको लेकर के विवाद होते रहता है कई बार। तो ये यहाँ पर जो डिटेल्स दिया होता है इन सब चीजों से पता चल जाता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। व्यवसाय की जानकारी और आवासीय पते की जानकारी देना होता है। आप यहाँ पर देखिए ये जो है कैंडिडेट का पर्सनल डिटेल्स हो जाता है, यहाँ पर ये सब पता वगैरह, एड्रेस वगैरह इसमें दे दिया जाता है। और व्यवसाय वगैरह क्या है तो ये देखिए प्रोफेशन इनका क्या है, तो इन्होंने लिखा है पब्लिक लाइफ, यानी कि सार्वजनिक जीवन में है। प्रधानमंत्री कोई जॉब तो करते नहीं है, कोई बिजनेस तो करते नहीं है, तो ये पब्लिक लाइफ में है, यानी कि पॉलिटिकल एक्टिविटी इनका है, वही इन्होंने यहाँ पर लिखा है। इसके अलावा ये सैलरी को लेकर के यहाँ ये बता रहे हैं सैलरी फ्रॉम गवर्नमेंट, यानी कि अभी प्रधानमंत्री पद पे हैं तो इसके लिए जो इन्हें सैलरी मिलता होगा। उसके बाद यहाँ बता रहे हैं इंटरेस्ट फ्रॉम बैंक, जो सैलरी है या बैंक आप बचत खाता में पैसा रखते हैं तो बैंक से आपको इंटरेस्ट तो मिलता है, तो वही यहाँ पर ये बता रहे हैं। और भी जो पर्सनल जानकारी होता है वो सब यहाँ पर देना पड़ता है। उसके बाद जो एक महत्वपूर्ण जानकारी देनी होती है वह है चल अचल संपत्ति का ब्यौरा देना होता है। और यही जानकारी सब प्राप्त करना चाहते हैं कि कितने कैंडिडेट हैं, कौन-कौन से कैंडिडेट हैं जो करोड़पति हैं, किसी पार्टी के कितने सारे कैंडिडेट करोड़पति हैं, ये जानना रहता है, सबके मन में जिज्ञासा भरा रहता है। या कितने प्रतिशत किस कैंडिडेट के संपत्ति में उछाल देखने को मिला है, अखबारों में देखते होंगे, मीडिया में भी ये चर्चा का विषय बना रहता है। तो यहाँ पर देखिए पूरी तरह से ये दिया गया है, चल संपत्ति और अचल संपत्ति के विषय में भी पूरी तरह से यहाँ पर जानकारी दे दिया गया है कि कैश कितना है। तो उस वक्त देखिए प्रधानमंत्री के हाथ में कितना कैश था, अड़तीस हजार सात सौ पचास। आप कहेंगे प्रधानमंत्री के पास इतना ही कैश था 2019 में? हाँ बिल्कुल, देखिए यहाँ यही ये जानकारी दे रहे हैं। आप कहेंगे इससे ज्यादा कैश तो मेरे पास होता है, तो हो सकता है, लेकिन यहाँ पर जो जानकारी है उसके अकॉर्डिंग यही बातें हैं। तो ये सारी चीजें जो है और भी बैंक, अगर आप कहेंगे कि हाँ बैंक अकाउंट में हो सकता है तो वो जानकारी भी पूरी तरह से देना पड़ता है। देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का क्या-क्या ब्रांच है, बैलेंस उसमें कितना है स्टेट बैंक का, ये सारा चीज पूरी जानकारी जो है बाकी डिटेल्स के हिसाब से कि कहाँ कहाँ इन्वेस्टमेंट उनका है, शेयर मार्केट में है या बॉन्ड है, कोई गवर्नमेंट सिक्योरिटी ले रखे हैं, उसका टोटल वैल्यू क्या हो सकता है, ये सब जानकारी होता है। और यहाँ पर ये सिग्नेचर भी करते हैं कि मैं इसको वेरीफाई कर रहा हूँ, मेरे तरफ से ये सही जानकारी दी गई है। ये सारा डिटेल्स यहाँ पर इनके द्वारा चल अचल संपत्ति का पूरी तरह से देखिए एक एक चीजें जो है कि अगर उनके पास जमीन जायदाद है तो क्या क्या जमीन जायदाद है, एग्रीकल्चर लैंड है, नॉन एग्रीकल्चर लैंड है, उसका क्या प्राइस हो सकता है, ये सारी चीजें। हालांकि प्रधानमंत्री के पास तो यहाँ पर देखिए इनके नाम पर नॉन एग्रीकल्चर लैंड है ही नहीं, ठीक है, और इनके नाम पर एग्रीकल्चर लैंड भी नहीं है। यहाँ पर देखिए ये नॉट एप्लीकेबल हर जगह ये लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर यह दिया गया है कि valuation of Gandhinagar residential property, तो गांधीनगर में इनका जो आवासीय प्रॉपर्टी है उसका वैल्यूएशन क्या हो सकता है, उसका मूल्य क्या हो सकता है, ये सब बताया गया है। तो इसमें सबसे पहले ये निकाल लिया गया है कि जो प्लॉट है तो उसका एरिया कितना है स्क्वायर फीट के हिसाब से, ये सारा चीज निकाला गया है। उसके बाद जो है उसे जो है सर्किल रेट के हिसाब से तय किया गया। ये सब आप जानते होंगे, ये सब चीजें जो है। उसके अलावा क्या होता है, फाइनल यहाँ पर वैल्यू निकाल लिया जाता है और ये मार्केट वैल्यू होता है। और ये यहाँ पर ये मार्केट वैल्यू निकाल करके यहाँ साइन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, स्टाम्प वगैरह पूरी तरह से इस पे रहता है। तो इससे संपत्ति पता चल जाता है कि उनके पास टोटल कितना संपत्ति है, सब कुछ इसमें शामिल हो जाता है। अब यहाँ पर पत्नी और अगर आश्रित बच्चे हैं तो उनकी भी आय व्यय की जानकारी देनी होती है। हो सकता है कि कोई लीडर जो है यह जानता हो कि वो अपनी संपत्ति को सार्वजनिक करेगा तो संभव है गवर्नमेंट जो है या विभिन्न डिपार्टमेंट जो है, जैसे ईडी है, जैसे सीबीआई है, इनकम टैक्स है, उसके पीछे पड़ सकती है कि भैया इसके पास इतना संपत्ति है, टैक्स तो देता नहीं। तो कई बार क्या हो सकता है कि लोग जो है अपनी पत्नी के नाम पर संपत्ति कर देंगे, अपने बच्चे के नाम पर संपत्ति कर देंगे। अब यहाँ पर एक दिलचस्प बात है, चुनाव आयोग ये कहती है कि देखिए आप अपनी पूरी जानकारी तो देंगे ही, आपके पत्नी के पास कितना संपत्ति है यह भी बताना होगा, आपके जो आश्रित बच्चे हैं उसके पास कितनी संपत्ति है इसकी भी जानकारी देनी पड़ेगी। और पूरी सही सही जानकारी यहाँ पर देखिए लिया गया है। सेल्फ नरेंद्र मोदी, यहाँ पर सारा पैन कार्ड भी इन्होंने दिया है। और यहाँ पर देखिए फाइनेंशियल ईयर के साथ बताया गया है तेरह चौदह चौदह पंद्रह ऐसे करके पूरा क्या इसका रहा है रुपया। यहाँ पर अगर उनकी वाइफ को लेकर के बात कहा गया है तो उनका भी पूरा यहाँ, लेकिन यहाँ पे not known, क्योंकि इनकी जानकारी नहीं यहाँ पर बताई गई है तो यहाँ पर ये कर दिया गया है। बाकी और कुछ इसमें not applicable, बाकी जगह अगर कोई जानकारी नहीं है तो वह लिखा गया है, फिर यहाँ पर इनका सिग्नेचर कर दिया गया। हर कैंडिडेट के द्वारा ही ये जानकारी दिया जाता है कि नहीं कि अगर वाइफ है उनके साथ प्रॉपर्टी उनका है, अटैचमेंट करना है तो यहाँ पर फिर उनका डिटेल्स आ जाएगा, उनके बच्चों का डिटेल्स आ जाएगा। यहाँ पर इनके केस में नहीं है तो ये not applicable है। कर्ज की सारी जानकारी भी देनी होगी कि इन्होंने क्या कहाँ से कर्ज ले रखा है, किस बैंक से कितना ड्यूज है, तो ये सारी चीजें, इन पर कोई कर्ज नहीं है प्रधानमंत्री के ऊपर, तो ये सब चीजें जो है nil, not known, not applicable, इस तरह से यहाँ पर लिखा हुआ है। अगर किसी कैंडिडेट पे होगा तो ये पूरी जानकारी यहाँ पर दिया जाएगा। उसके बाद जेवर की जानकारी, देखिए हर एक चीज की जानकारी चुनाव आयोग ले रही है। तो जेवर की जानकारी दिया जाएगा कि कितना उसका वेट है, गोल्ड है, क्या है सब कुछ। उसके बाद वो कितना प्योर है, कहते हैं ना चौबीस कैरेट का, तो कितना प्योर है। उसके बाद मार्केट वैल्यू उसका क्या हो सकता है, उसका रेट निकाला जाता है, वैल्यूएशन किया जाता है और फिर फाइनल रेट निकाल लिया जाता है। इसके आधार पर यह भी जो संपत्ति में ऐड कर दिया जाता है। उसके बाद शैक्षणिक योग्यता की जानकारी, जो कैंडिडेट आप कहते हैं कि इस पार्टी में इस बार इतने लोग जीते हैं तो ये इतने ग्रेजुएट हैं, इतने ट्वेल्थ पास हैं, इतने आठवीं पास हैं, इतने जो प्रोफेशनल डिग्री वाले हैं, तो यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता की जानकारी भी देना पड़ता है। जैसे प्रधानमंत्री के, के केस में देखेंगे तो इनका जो बारहवीं तक की पढ़ाई रही है वह एसएससी बोर्ड गुजरात के द्वारा हुआ है उन्नीस सौ सड़सठ में। फिर अगर बैचलर ऑफ आर्ट्स देखेंगे इनका बीए तो दिल्ली यूनिवर्सिटी से हुआ है 1978 में। और मास्टर ऑफ आर्ट्स यानी कि एमए जो है पोस्ट ग्रेजुएशन इनका गुजरात यूनिवर्सिटी अहमदाबाद से उन्नीस सौ तिरासी में हुआ है। ये पूरी जानकारी इनकी जो है डिग्री के विषय में, शैक्षणिक योग्यता के विषय में दिया गया है। अब कई बार आप सुनते होंगे कि कुछ लोगों की डिग्रियां जो है फर्जी हो जाता है, तो यहाँ पर पूरी जानकारी डिटेल से देना होता है, तो उसके आधार पर जांच पड़ताल हो जाता है, क्योंकि विपक्षी पार्टी तो पीछे पड़ी ही रहती है ना कि हर कैंडिडेट ने जो अपनी जानकारी दी है, अब चुनाव आयोग के वेबसाइट पर है तो सब जा करके उसके जो डिटेल्स है उसके आधार पर रिसर्च करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि जो जानकारी दिया गया है वो सही है कि नहीं, ठीक है। तो उसके आधार पर कई बार देखते होंगे कि विवाद वगैरह भी होते रहता है। खैर, हमें वहां नहीं जाना है, हमें चीजों को समझना है। अब यहाँ पर एक चीज और है, मुकदमों की जानकारी। मैंने पहले भी कहा था कि चुनाव के समय नामांकन पत्र जो दाखिल किया जाता है उस समय ही पता चल जाता है किस पर कितना एफआईआर है, जघन्य अपराध का कौन सा केस कितना किन पर चल रहा है, ये सारी चीजें यहाँ पर देखिए बताया जाता है। तो इसमें एफआईआर नंबर विथ नेम और एड्रेस, पुलिस स्टेशन जो कंसर्न पुलिस स्टेशन है उसका भी एड्रेस वगैरह रहता है। लेकिन इनके केस में अगर आप देखेंगे तो कुछ भी है ही नहीं, क्योंकि इन पर कोई एफआईआर वगैरह नहीं है प्रधानमंत्री के ऊपर। यदि यहाँ होता तो एफआईआर नंबर यहाँ पर दिया होता है, पुलिस स्टेशन, पुलिस स्टेशन का एड्रेस दिया होता, केस नंबर होता, केस किस कोर्ट में चल रहा है वह भी जानकारी होता, लेकिन इनके केस में नहीं है कि तो यहाँ पर इसकी जरूरत ही नहीं था। किस आईपीसी के तहत, इस आईपीसी से क्या पता चल जाता है कि क्राइम का जो प्रकृति क्या रहा है, नेचर क्या है, कितना वह संज्ञेय अपराध है, ठीक है। तो ये यहां से पता चल जाता है कि मर्डर है, उस पर या रेप का चार्ज है, या फिर किसी को धमकाने का चार्ज है, या चुनाव के दौरान कुछ करने का चार्ज कभी लगा था, मतलब जिस भी तरह का होगा तो आईपीसी यहाँ पर नोट होता है, उससे पता चल जाता है। ऑफेंस वगैरह के विषय में भी थोड़ी सी ब्रीफ यहाँ पर जानकारी दी गई होती है। लेकिन इनके केस में चूंकि इन पर कोई एफआईआर मुकदमा वगैरह नहीं है तो इस सब जगह पर नॉट एप्लीकेबल लिखा हुआ है। आप देख रहे हैं यहाँ पर। चलिए अब एक चीज और देखिए, ये सब तो हो गया सामान्य जानकारी, सभी कैंडिडेट को इतना जानकारी देना ही होता है। लेकिन एससी और एसटी इसके लिए कुछ विशेष बात भी कहा गया है, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए। अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार को नामांकन पत्र के साथ यह घोषणा करनी होती है कि वह अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति से, आप जानते हैं अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए सीटें जो है वो रिजर्व कर दिया जाता है, तो वह व्यक्ति उसी कास्ट के व्यक्ति उस पर चुनाव लड़ते हैं उसी पे, तो जाहिर सी बात है उन्हें यह घोषणा करना पड़ेगा और उसके लिए उन्हें प्रूफ देना पड़ेगा, कागजी जानकारी देनी पड़ेगी, डॉक्यूमेंट दिखाना पड़ेगा, तो ताकि उससे ये प्रूव हो सके कि ये व्यक्ति जो है एससी एसटी समुदाय में आते हैं और आरक्षित सीट से चुनाव लड़ सकते हैं। तो ये विशेष जानकारी उन्हें चुनाव आयोग के समक्ष ये सब देना पड़ता है। तो देखिए आज के इस लेक्चर में हमने क्या देखा, आज के इस लेक्चर में हमने ये समझा कि हमारे जो सांसद महोदय होते हैं या हमारे क्षेत्र के कोई भी जो उम्मीदवार हो रहे हैं, अभी नहीं भी जीते हैं तब भी जितने भी उम्मीदवार मैदान में हैं उनकी पूरी जानकारी हम समझ गए। और ये पूरी जानकारी जो है नामांकन पत्र दाखिल करते ही लोगों के समक्ष मिल जाता है। इलेक्शन कमीशन के वेबसाइट पर है, हमने भी वेबसाइट से ही लिया है आप तक जानकारी पहुंचाने के लिए। आप इस बार भी अपने क्षेत्र के जो भी आपके कैंडिडेट होंगे लोकसभा क्षेत्र के, उनकी पूरी जानकारी देखने के लिए आप इलेक्शन कमीशन के वेबसाइट पे चले जाइए। ठीक ऐसे ही सभी कैंडिडेट का जानकारी आपको मिल जाएगा। आप समझदार बनिए, जागरूक बनिए और फिर आपको जो भी उम्मीदवार सही लगे आप फिर जाकर के वोट कीजिए, लेकिन वोट जरूर कीजिए क्योंकि वोट आपका अधिकार है और वोट के माध्यम से भी आप जो है चीज़ें बदल सकते हैं, लोकतंत्र को और मजबूत बना सकते हैं। इस लेक्चर में इतना ही, शुक्रिया।